आज हम बनाएंगे chana dal masala vada, बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी, और इसे बनाना इतना आसान है कि सोचिए और बना लीजिए। घर में रखे हुए दालों से बन करके ये तैयार हो जाते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये chana dal masala vada कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना हुआ है, यहाँ का साउंड आप सुन के समझ ही गए होंगे। और इसे हम तोड़ करके भी आपको दिखा देते हैं, देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा मसाला का तैयारी कर लेते हैं। तो इसमें हम एक छोटा चम्मच जीरा लिए हैं और एक छोटा चम्मच धनिया लिए हैं और इसी के साथ में हम एक से डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा डाले हैं। पाँच से छः कली लहसुन डालेंगे और दस से बारह काली मिर्च डाले हैं। इन्हें हम पहले पीस लेते हैं दरदरा, पूरा फाइन पेस्ट नहीं करना है और बिना पानी का इसे आपको पीसना है। तो इसे हम पीस लिए हैं, तैयार हो चुके हैं। तब यहाँ पे हम एक कटोरी chana dal लिए हैं। chana dal को छः सात घंटा पहले भीगने के लिए रख दिए थे। आप चाहे तो रात को भी इसे भीगने के लिए रख सकते हैं। तो हम सुबह में खाना बनाने का टाइम इसे दाल को भिंगाए थे तो दाल अच्छे से फूल चुके हैं। और इवनिंग में मुझे स्नैक्स क्या बनाना है तो मैं दोपहर का टाइम में ही डिसाइड कर लेती हूँ, तो आसानी रहता है। तो इसे हम दाल को बिना पानी से पीस लिए हैं, दरदरा ही पीसना है आपको, इसे महीन फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, तभी ये masala vada खाने में मज़ा आता है। तो यहाँ पे हम दाल को पीस करके तैयार कर लिए हैं। तो इसमें डाल देते हैं एक महीन कटा हुआ प्याज। आप अगर किसी भी कारण से लहसुन प्याज खाना पसंद नहीं करते हैं तो इन्हें स्किप कर सकते हैं, बिना लहसुन प्याज का बनाइएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब हम इसमें डाल दिए हैं थोड़ा सा धनिया का पत्ता महीन कटा हुआ और इसी के साथ में हम तीन से चार करी पत्ता इसमें तोड़ करके इस तरह से डाल देते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच के करीब फुलाया हुआ chana dal हम रख लिए थे, इसे हम अभी ऐड कर रहे हैं। तो जब हम बड़ा को तेल में फ्राई करेंगे और ये chana dal उसके साथ में फ्राई हुआ रहता है तो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इस तरह से आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हम इसमें डाल दिए हैं आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार और एक छोटा चम्मच हम सब्जी मसाला इसमें डाले हैं। दो पिंच हींग डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच हम अजवाइन डाल देते हैं और इन सभी को अच्छे से मिला लेते हैं। तब हम इसमें बाइंडिंग के लिए दो से तीन चम्मच के करीब चावल का आटा डालेंगे। तो ये जो बड़ा है इसमें आपको चावल का आटा या बेसन बाइंडिंग के लिए डालना ही पड़ेगा, क्योंकि दाल को हम पूरा दरदरा पीसे हैं तो बिना बाइंडिंग डाले हुए नहीं बनेगा, तेल में डालने से ये बिखर जाएगा, देख सकते हैं। तो यही हम आपको अभी दिखा रहे थे। तो इसमें हम दो से तीन चम्मच चावल का आटा डाल देते हैं और इन्हें अच्छे से फिर से मिला देंगे।
तो चावल का आटा डालने से ये जो चना दाल masala vada है, ये बहुत ही ज़्यादा और क्रिस्पी हो जाते हैं और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। तो इन्हें हम मिला लिए हैं, ये मिल चुके हैं, मिश्रण तैयार है। तो चलिए हम बड़ा बना लेते हैं और छोटा बड़ा जैसा भी आप बड़ा बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। तो हम छोटे साइज़ का ही बनाए हैं, छोटे साइज़ में ही पतला पतला ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इस तरह से आप बॉल्स को पहले चिकना कर लीजिएगा और टिक्की के जैसे आप पूरा चपटा चपटा बनाइएगा। तो ये ज़्यादा मोटा नहीं बनाइएगा, पतला ही ज़्यादा अच्छा लगता है। पतला पतला छोटा छोटा तो ये अंदर तक क्रिस्पी हुए रहते हैं, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे एक ठो टिक्की बनके तैयार हो चुके हैं। तो हम छः से सात टिक्की बिना मिर्च का बनाए हैं, क्योंकि मेरा बेटा वहाँ पे खड़ा था, बोल रहा था, मम्मी मिर्च मत ऐड कीजिएगा, मुझे बहुत तीखा लगता है, मैं खा नहीं पाता हूँ। ऐसे हम काली मिर्च पहले डाले हुए थे तो हम बिना मिर्च का छः से सात टिक्की बना करके तैयार कर लिए हैं। और अब हम मिर्च डाले हैं तो तीखा आप जितना खाना पसंद करते हैं पकौड़े सब में उतना तीखा आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मिर्च डालने के बाद में भी हम मिला लिए हैं और सेम जैसे फर्स्ट में टिक्की हम बना करके दिखाए थे, उसी तरह से टिक्की हमें इसका भी बना करके तैयार कर लेना है। तो सभी टिक्की को हम बना करके तैयार कर लिए हैं। तो चलिए हम इसे तल लेते हैं। तो टिक्की को फ्राई करने के लिए तेल यहाँ पे गर्म हो चुके हैं। तो इसमें हम एक एक करके टिक्की डाल देते हैं, जो masala vada बना करके रखे हैं उसे। और एक साथ में छः से सात जितना आए उतना ही डालिएगा, ज़्यादा एक साथ में नहीं डालिएगा। और डालने के बाद में आपको संग संग इसे हिलाना नहीं है, चम्मच वगैरह नहीं लगाना है, थोड़े से सख्त होने दीजिएगा, फिर आप इसका साइड चेंज कीजिएगा। तो हम पैन को पकड़ के इस तरह से हिला दिए हैं ताकि सभी जगह तेल अच्छे से टिक्की के ऊपर में चले जाए और टिक्की सेट हो जाए। तो इन्हें हम दो से तीन मिनट तक ऐसे ही सेके हैं और इसका साइड अब हम चेंज कर देते हैं। ये लग रहे हैं जो सख्त हो चुके हैं एक साइड से, तो इसका साइड चेंज कर देंगे और इसे तलने में और क्रिस्पी होने में चार से पाँच मिनट का समय लगेगा आपको। और इसे तलने के टाइम में आप गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखिएगा। पूरा हाई फ्लेम रहेगा तो इसका कलर चेंज हो जाएगा और ये उतना बढ़िया से क्रिस्पी नहीं हो पाएगा। तो आप गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखिएगा और इसे क्रिस्पी होने तक अच्छे से तल लीजिएगा। तो ये एक साइड से सेक चुके हैं तो इसका साइड हम चेंज कर देते हैं और अच्छे से इसे क्रिस्पी होने तक सेकने देते हैं। तो ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, क्रिस्पी भी हो चुके हैं, कलर इसका देख सकते हैं चेंज हो गया है। तब हम इन्हें निकाल लेते हैं और बाकी का बचा हुआ जो टिक्की है उसे भी हम सेम तरह से ही फ्राई कर लेंगे। तो एक बार आप इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर बनाइएगा और रेसिपी कैसी लगी कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप लोग वीडियो देख पाएंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ में और टेस्टी रेसिपी के साथ में। तो ये masala vada कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना हुआ है तो यहाँ का साउंड आप सुन सकते हैं।